पड़े रे नो कर हो जागो तो संत मलेगी लाडी रे इरे बड़िया तेन मलेगी हीरो होंडा लाडे रे पड़े रे नो कर हो जागो तो संत मलेगी लाडे रे पहले तो पड़बाडार की सगाई वजवा करई अब तो क्यतो कोई नोकिरी लेग दे आएग उत्तो सगाई की चरचप सलेगी और के कोई बड़ी बिजनेस होगी तो भी आपकी बाट नाड़ जे वह यारी पेड़ बाड़ आनना दो कोई स्यूंगी गोंदरी हर कोई चीश सोच होगी के छोटो मोटा नोकर तो हो वही और नोकर कौन होट कोई दूदबर हो चाहे मौणडाम दाहती मतवाई अज़ा दूदबरन के पीछ बड़गी दुग्या है कि हम दो पैदे हैं दूदबरन के दोरी देवा में कि पांस साल पीछे वह महमान बेर जाया गो तो छोड़ा नोकर हो जाया गो तो रंतपाईगी जे बढ़िए सेटिंग बेड़ जाएगी अज़ी आप दीप सड़गे तो मेर मोरेंगे जब रांड बेर हो जी मेर तो जिंदा है अज़ी रंड गवा जरूर होगा भुबा बेर की ट्यारी कोई विवस्त आवद कर दीजो भगवाल क्रिशन और अर्जुन का बाद विवाद क्रिशन और अर्जुन के बीच कई रिष्टे थे क्रिशन और अर्जुन दोनों नर और नाराण का जोड़ा था नर के बिना नाराण नहीं और नाराण के बिना नर नहीं अरजुन अपने आप में एक धन्दूरदारी पीर योद्धा था लेकिन अरजुन को सांसार ज्यान नहीं था जैसे आज कहते हैं कि बिना सिक्षा के ये मानस जीवन अधूरा है कोरी सिक्षा से काम नहीं चलता किताबी ज्यान से काम नहीं चलता हर इनसान को सांसार ज्यान होना बहुत जरूरी है और जिस आदमी को सांसार ज्यान हो जाता है वे जिन्दगी में कभी ठोकर नहीं खाता है तो भगवान करसन अबजुन को सांसार ज्यान कराने के वास्ते इस दुनिया का बिर्मन कराते हैं क्योंकि सांसारे क्यान की ना कोई कॉलेज होती ना कोई स्कूल होती ना कोई गुरू बनाया जाता सांसारे क्यान के लिए इनसान को अपना छेतर और अपने गोंसले को छोड़ कर दूसरी दुनिया में जाना पड़ता है कुछ देखने से ही कुछ सीखने को मिलता है तो भुगवान कर्षने अरजन को इस दुनिया का भर्मन कराते हैं और जब अरजन गर से बाहर नकल कर देखते हैं तो क्या देखते हैं कि कोई इंसान इसाराम की जिंदगी जी रहा है कोई दो रोटी के लिए भटक रहा है अरजन ने कहा कनया मैं इस दुनिया में मानम सरी लेकर आया हूँ तो मानमता के पक्षे में बात पूछना चाता हूँ कि इस दुनिया में कोई इंसान इसाराम की जिंदगी जी रहा है तो कोई दो रोटी के लिए बटक रहा है, इसा क्यों हो रहा है, भगवाल कृष्ण बोले अर्जुन, इसमें मेरा कोई हच्छेप नहीं है, क्योंकि इंसान का जीवन करम के उपर आधारित है, इस दुनिया में दोका जोड़ा है, जरण है तो मरण है, भूप है तो जाया है, अमीरी है तो गरीबी है, सुख है तो दुख है है, लेकिन जो इस दुनिया में आया है, उसे एक दन इस दुनिया से जाना होगा, जाते समय उसके साथ क्या जाएगा, अगर कोई जान जाए तो कभी दुख नहीं पाएगा बहुत से भाई कहते हैं ने कि इस दुनिया में आया है तो खाली आत और जाएगा तो खाली हाथ जूटी बात है जब इंसान इस दुनिया में आता है तो अपना भाग साथ ले करके आता है और जब इस दुनिया से जाता है तो अपना करम साथ ले करके जाता है ना कोई खाली हाथ आता है ना कोई खाली हाथ जाता है तो करम के अधार पर हर जीब और हर इंसान सुख और दुख पाता है अरजुन के लिए बात समझ में आई आगे चल पड़े फिर एक छोटे से शेहर में एक गाउं में प्रवेज किया तो देखा उसमें छटी सो कौम बसी हुई सभी जातियां बराजमान हैं अपने अपने करम के अंसार जीवें बैतित करते हैं लेकिन अरजुन के मन में फिर प्रिसन पैदा हुआ गनया इन सभी जातियों में कौन सी जाती उची है और कौन सी जाती नीची है करिशन बगवान बोले अरजुन मेरे देखने में तो कोई सी जाती उची नीची नहीं है सब जातियां एक समान नहीं कनया हम जातियां बराबर की नहीं हो सकती क्योंकि इस बात को तो मैं खुद जाणता हूँ क्रिशन भगवान बोले ले अरजन जातिया कभी उची नीची नहीं होती उचा होता है तो करम होता है और नीचा होता है तो करम होता है करम ही इंसान को उचा होता देता है और करम ही इंसान को नीचा पटक देता है जबकि जातिया किसी को उची नीची नहीं दिखाती नहीं जाती उची नीची होती है अर्धुन इस बात पर कृष्ण वगवान से बैस करता है कि नहीं हम जातियों में बहुत परक है तो भगवान कृष्ण बोले तू ही बता दे तेरे देखने में कोड़सी जाती उची नीची है अर्धुन जट से बोला मेरे ही देखने में नहीं संसार के देखने में भंगी की जाती सबसे नीची जाती है सब की जूटन खाती है कीचन गंदगी में रहती है और भंगी के छिमने से एक पवित्रता पैदा हो जाती है ना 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 अरजन तब तो भूत दूर भूला अगर अंतर आत्मा से देखा जाए तो भंगी की जाती सभी जातियों में उची है उच श्रेणियों में नी जाती है बंगी की जाती की उपर दोनों के बीच बाद बाद हो गया बगवान करिसन समझ गए कि अरजुन के मन में जो संका है मिटानी चाहिए चुटकी बजाई और एक माया रूपी इस्तरी एडवांस पानी भरने के लिए पनगट पर बेजी जिसे बंगी का ही दर्जा दिया और जगड़ते जगड़ते बगवान करिसन और अरजुन उसी पनगट पर पहुंच गए जहां एक पनिहारी पानी भर रही है और बगवान करिसन जाकर उस पनिहारी से उक लगा करके पानी बीने लगे खड़े खड़े अर्जोनस पनिहारी का परिचे पूछने लगे कैसे खड़े खालादे खालादे खड़े अर्जोनस परिचे की रेवाले पागल पहले पानी पी रहा है एक तो पानी पी रहा है और दूजा जाती पूछ रहा है प्रीवी बताती हूँ कैसे ओ मारी भूंगी जैत बताई हम जूटे माने टूख अरे गामन में करें सपाई अरे जनने नफुरत करी करीबन ऐसी बदमासी पानी की जाती की करीम जात करीमन मोहन के आंसे खासो आई रे अलबे ले तो गोन जात के रहवारे पानी पात है वो बन आरे लागर भरवारे ओजी भगवान क्रिश्न ने तो बिना पूछे पानी पी लिया लेकिन अरजुन के पूछने पर मालूम चला की पनिहारी जाती से बंगिन है तो ऐसे चार कदम पीछे हड़ कर बोला रे कनया मैंने रस्ते में बता दिया की भंगी की नीची जाती होती है और तुने भंगिन के ही हाथ का पानी पी लिया अब तु ऐसे नहीं मानेगा अब इस बात को मैं उजागर करूँगा पंच पंचात दुरूआँगा और जब पंचों के द्वारा तुझे डंड मिलेगा तब तुझे ऐसास होगा की भंगी की जाती क्या जाती है ऐसा सोच कर अरजुन क्रिस्ण को छोड़ता है और पंचों के पास चल पड़ा तो भगवाल क्रिस्ण पीछे से विचार करते हैं अगर पटेलन ने वेड़ो वर कही मारे खलाब पेसलो कर दियो तो मुझे सदा के लिए नीचा देखना पड़ेगा तो चल कर दीगर दीगर पंचों के लिए रस्पक देदेनी चाहिए ताकि मारे खलाब पेसलो इगो नोई कैसे? आगे आगे अरजुन पीछे पीछे भगवाली क्रिस्ण क्या बोला अरजुन? क्या बोलो भई या? बंगी जैत जगत में नीची दुनिया नाम धरेगी तो क्रू सब के आवे उची आगे गाउं पड़ेगो रस्ता में में जड़ू आंगो पंचैत जैत से भायर करा दोंगा में बाने पंचन कू दिये बोलाए तो सिडी क्रेशन पीछे से लीगर पंचन कू नो त्या है सीदे साधे पहले आगे वे रिस्पत खोरी देवे मथेलो इत्पत कू मडरागे बाने ओजू दिये बोलाए ओ आना कानी करी मटापन भारे कर ले आए पूछी काई बात को रगणो या भंगन का पानी पीवा को केस बता दियो सबडो च्यों बखुआत लगावो लोगो भंगन का पानी पीवा से एसो काई होगो उल्टी बात करो मत्विर्थां उच नीच जाती की मारे है पहला की पिर्थां बे आइंखन में करें इसारे और जागीर तो एक बगल होगे रिस्पत खोरी न्याडे सब अपनी अपनी ठाने ओ न्यागीर तो न्याए करें फिन रिस्पत खोरो बिलारे एसे ही ये पंच सबन की बात परिके लाई है ये नहीं हुयो ये न्याबन साब देखे पंचाट बनेल गई है ना तु आई रे जाद के लेवारे मानी पाद हो पंचात नेख़े रभात नहीं उतसे पेले ही पंचात व कर्षन और अर्जन दोनों ही अकेले में वैठे रह गए इसो कनया ही गोले। देख लिए अर्जन कुछ नहीं ओने वाला। और बैसे भी मैंने क्या प्रदी की पानी पिया था। अरे मैंने तो एक पंगट पर पानी पिया है जो पंगट और क्याव पर पानी पीने का हर इंसान को अतना ही अधिकार है जो मेरे और तेरे लिए ये पंजना मृत है इसे दोस लगाना बहुत गलत है अरजुन क्यों जबरदस्ती इस दोस को गले लगा रहा है अर्जुन को समझाया, सांती में लिया, धीरत बना के साथ लिया लेकिन अर्जुन के चेहरे की मलिंता को देखकर अर्जुन के चेहरे की उदासी को देखकर भगवान करस्ण विचार करते हैं कि अर्जुन मेरा ही एक पाक तरह करके साधर्ण मानव की तरह बटक गए लाइन पर लाने के लिए कुछ करना पड़ेगा सो एक रूप में भगवान करसन अरजुन के साथ है और एक रूप से मदारी बन जाते हैं डबल रोल करके अगले बास में जाकर मदारी भेज में डुमडुमी बजाने लगे पबलिक को भेडा किया और जोली से निकाल करके एक लकड़ी का छोटा सा गोड़ा मेदान में रख दिया जैसे जैसे डुमडुमी बजने लगी तैसे तैसे वन लकड़ी का गोड़ा फुल हैट में तयार हो गया तापर बजाने लगा तब बगवान किरसन मदारी बेस में हवाज लगाते हैं सवा के अंदर कोई भाई गोड़ सवार हो किसी में गोड़े की सवारी की हो तो वे हमारा जमूरा बने और इस गोड़े पर सवारी करे ये लकडी का घोड़ा उस जमूरी को तीनों लोकों में घुमा कर लाएगा तीनों लोकों में घुमा कर लाने की बात बताई तो सब उसर पुसर करने लगे कानों में ही बातें करने लगे ओ भाया ये जोली से निकाला था तो लकडी का घोड़ा छोटा था और डुमडुमी बजी तो ये बढ़ा हो गया कोई भाई आप बेट भी मत जाजे ने बिनानाथ जेवड़ान को बोड़ो या डटे डटे कुन डटे कोई जमूरा बढ़ने को तैयार नहीं हुआ इदर एक रूप में जो भगवान कृसंट अरजुन के साथ हैं कहने लगे रहे अरजुन कोई मदारी खेल कर रहा है देख डुमडुमी बज रही है चल कर तमासा देखेंगे तेरी तमा का टेंसन खतम हो जाए तो भगवान कृसंट अरजुन के लिए लगड़ी के घोड़े का किस तरे खेल बताएंगे कैसे बताने मैया तो स्री क्रेशन ने कही जमूरों अरजुन दियो रे बड़ा हैं सारों नगर देखवा आयो और दिय थे दुनियादार काथ को भोड़ा खुबन चायो कैसके जीन लगाम जमूर को पकड़ा दाई कर में और बेट जमूरों गये कोड़ों जब भोडा यंबर मेरे खांसो आई रे अल्वे रे तो गोण जात के लेवाणे खांसो आई अल्वे रे तो गोण जात के लेवाणे खांसो आई अल्वे रे तो गोण जात के लेवाणे खांसो आई अल्वे रे तो गोण जात के लेवाणे प्रश्ण को लेकर आकास की और उड़ गया लेकर पीछे से भगवान कृष्ण ने अपनी माया को छोड़ दिया और अधर आकास में एक माया रूपी गणा जंगल बना के तयार कर दिया जिसमें पेड़ और पहाडों के अलवा कुछ नहीं रचा सो लकड़ी का घोड़ उसी माया रूपी जंगल में प्रिवेश करता है कैसे कैसे भी यह जब घोड़ा ने भईयो डान बचे नहीं अब अर्जन के प्राण गण मन रायो मन में करे विचार पेच नहीं मापारत को खायो के गोड़ा सगर्ग सगर्ग जावे जो सिरे पारना सिरे शकरावे उस्टो फेर घोव मैं कैयो फन में गोड़ा रहे कैजमा के जोरे दर्ण में जावे राख लगड़ी कोड़ गोड़ा टूसे गळो जैसे ही लखडी का गोड़ा और मया रूपी जंगल में प्रिवेज करता है तो कभी पेडों से कभी पहाड़ों से टकर टकरा करके जमीन पर गरा गिरते गरते विखर गया तूट गया अरजन जोडने की कोशिस करता है लेकिन गोड़ा नहीं जड़ पा रहा है अरे माता क्या से बंसी बाड़ो ठंदा फागो किसे करूं भगवान ऐज में कोण देश में आगो मिले नहीं अब जंगल में नीर और चार बना हो जए बंई में कोण बनावे धीर अर्जन भूम रह नखिरारो पल-पल भारी होए कहीं नहीं दीखे बंसी वाड़ो सोयो जनली अभूम पार नहीं जंगल को पायों और पिकट बनी के भीच कमर को नुटी दो घम रायों हांचो आईरे अलवे लेटो घॉण जाहत के लेवाडे बानी पादे वो पने आजे जागल भेरवाडे उस माय रूपी जंगल में अर्जुन को चार दना हो बए बहुत बागदोड की लेकिन जंगल का कोई ओड़ छे वो नहीं आया पेड है लेकिन छाओ नहीं है पाहाड है पर पीने को कोई जल भी नहीं है चार दन में तो अर्जुन का जी गुट गया होट पापड़ी पड़ गई और एक बेड़ के नीचे बेड़ कर बगवान क्रिस्न को पकार ने लगा रेक नईया मैं कहां आगया सार्द ना हो गए ना अन का दाणा मिला और ना पाणी की कोई गूट मिली अम मैं मरने बाला हूँ मुझे बचाने करनेया तू जहां कहीं भी है मेरी मदद करनेया जब बगवान कृष्ण को पुकार रहा है तो बगवान कृष्ण के सायर करते हैं अर्जुन अभी तो हुआ क्या है होने वाला तो और आगे अर्जुन बगवान कृष्ण को पुकार रहा है और इधर वगवान क्रिशन खड़े खड़े अपनी माया को बढ़ावा दे रहे हैं और उसी जंगल के अंदर एक सुन्दर सी नगरी बसा रहे हैं लेकिन उसमें बंकियां के अलाबा और कोई दूजी जाती नहीं है अच्छानर दिन छिपने को आया और दिन छिपने में उसमाया रूपी नगरी में दीपक जलने लगे और दीपक के ओजाड़े में अरजन को एक बोड़िया नजर पड़ी तो बिचार की यारे कांथ में छोरो और गाउं में हेरो में इस दिसा की और नहीं गया नहीं तो ये गाउं पहले ही मिल जाता एक बुड़िया भी नजर आ रहा ही एसाज पीने को पानी मिलेगा कुछ खाणे को भोजन मिलेगा ऐसा सोचकर अरजन उसमाया रूपी नगरी में प्रिवेज करता है कैसे कैसे कर अभीया कोजी अरजन भूख प्यास में एतना सताया हुआ था कि जैत पैत को पूछी डाइरेक्ट रोटी पाणी के लिए बुड़िया ने कहा रहे अंदर आओ भोजन करो पाणी पी नहीं कैसे तभीतर बुला नैर ने लियो बंगिन के घर भोजन करवन ठंडा पाणी पी यो सोगो कुंती सतवलदारी जन्रूगे उपर भात वकरिया म्या म्या कर रही कारी ओर जागी धिंगन सता कुवारी और कैट बकरिया को दूद पुआ रही पीर उगो तारी एक दमन आसोता पे गई है दिये थे रूप बापे मोहटे होगबा के पकड़ कलई आल लही है दिन उगुने पर अर्जन को रोटी खापी करके तसली से सोया और आराम से हलका होकर सोबे जब खाट से खड़ा होता बेठा होता है तो भंगी की इकलोती कुवारी कन्या गनगोरी नाम से बिचार करती है एक अतिती हमारे घर ठेरा हुआ है तो बकरी का दूद निकाला और दूद का गिलास लेकर वे लड़की अर्जन के सामने आई और जैसे ही अर्जन ने गोर से उस लड़की को देखा तो दूद का गिलास नहीं उसका हाथ थाम दिया और कहने लगा रे तो कितनी सुंदर है तेरी जैसी सुंदर लड़की को पहली बार देखा और देखा तो मेरा मन मचल गया लेकिन तेरी सुंदर ता का यहां कोई मोल भाव नहीं है अरे मेरा नाम अर्जन है मेरे साथ घरवाली बनके रहेगी तो मैं तुझे पट्रा नहीं बनाती रखूँगा मंगी की छोरी कहवलागी रहे परदेशी पेले हाथ को छड़ दे दूध पी ले अगर माई बाप देख लेंगा तो बला बुरा मोसुख है रज दो तेरा सारगा देंगा अर्जन हाथ नहीं छोड़ता है रहे कहीं खेवलागी हो कहीं हो या कैसे के मारे वोते तो गातन को मेल मना देतो ये राखो मत मैं पापया पोर मना देतो अब छोरी को पेकड़ा हाथ डोकनी भीतर घर से आई कैसे अर्जुन के हाथ में तो गंगोरी का हाथ थमा हुआ था अचनक गंगोरी की माँ भंगड अंदर से बार नकरती है और बेती के हाथ को पर्देशी के हाथ मैं थमा देखती है तो आग बवुला हो गई एक दम गुस्से में बर गई रहे पर्दे से बाई आड़ी में खैर बाई में ठेक किर लियो रहे तो रोटी गुआई सोबा खाट विचाई रहे चोरी को यात पगड़ लियो गुस्से में भरके गनगोरी की मा जब अरजुन के सामने आती है और जब गौर से बेटी और पर्दे सी को देखती है तो गुस्सा एक दम ठिंडा हो गया अरे ये पर्दे सी जब रात अंधेरी में आया तो सईकर से हमसकला नहीं देख पाई गौर से देखा जाए तो राज कुमार जैसे लग रहा है मेरी बेटी के समान सुंदर इस दुनियमना किसी परुष को देखा नहीं किसी इस्तिरी को देखा और ये पर्दे सी तो मेरी बेटी से भी सवाया दगना सो भाय मान दखाई दे रहा है अरे हमारों बंगी छे मैं यहां को छोरी को ठेकाणों देखता दोद्रिया फ्री ठेकाणों को पायो एज राम जी ने घर बेठे जन्टुसर को मेवान बेज दियो इवात जैर बंगी को बताए तुर दोनों को फेरा पड़वाए तू ऐसा सोचकर बंगेर बात तुही बंगी के पास जाती है काई खेवाला गिरे चोरी को पिकले हाथ दोपरी भीतर घर से आई और मन में राजी हुई जैर नियो भंगी से बतलाई हमसे हुयो राम जी राजी चोरी को मिलगो बलम आज तू बेगो कर दे साधी कहीं नहीं पागे ठोर ठेकाणों और ठोर ठेकाणों मिले मिले माच्छोरा गए भी काणों कोई गायन को गेवाड़ो कोई रंग को रंगो काड़ो इतो है सोबैर एक भारो और गंगोरी के दिल में बस गो आगे उपर बारो किन से देखा यू मैं मान जोर गोए और छोरी उराज ये तो फेरा पार्दा घराम करें को सोभेगे कैसे तो छोरी बला बाप में लए और मुन की पुछी बात भमरिया पैड़ सता की दई फेरा दी ये पैड़ जैत को पतो नहीं भाई कैसे वोप पारी की अरे जाती की न फोरोत करी डे भमरिया भैं मैं से ठाए विल्वोटो से के मारे होजे दोगाजन को मैं लबना देदा ये जेरा दो मजने पाफ आया बोरमदान तो जोगे मेरे लोगे लोगातन को मैर मना देतों ये देरा दो मट मैं पाफ़या होर मना देतों कहां तो अर्जुन ने बंगन का हाथ को पाणी भी गौन भी हो और अब बंगियों का जमाई बन चुपा है साधी के बाद मन मन मगन होता हुआ कि मुझे कितनी सुन्दर घर बाड़ी मिली है अरे इस जुगले जोड़ी को मेरी मा और मेरे भाई देखेंगे तो मन में फूले नहीं समाएंगे एसा सोच कर खड़ा हुआ और गेट को खोल कर दरबाजे से भार निकला तो क्या देखा गेट के सामने ही सूरों का गुवाड़ा बना हुआ है एक दम दमाख में टेंसन आया कभी गुवाड़े की तरब जांकता है और कभी बंगी के घर की तरब जांकता है विचार करता है रहे भगवाण ये तो बंगी ओगर है उसी जाती का घर होता तो गईयं मिलती भेश मिलती जादा से जादा बकरी मिलती यहां तो सूरों के अलावा और कोई दुजा जानवर ही नहीं है मोई तो इश लगे सुवे दूद की होगा तो सूर रही कोई भी होगा एक गम पछाड खाके जमीन पर गिरा और मूर्चा आ गई बेहोसी आ गई जमीन पर गिरा भागते हुए बंगी आए महमान के चैरों तरफ बेट गिया बीज़ी इस वेल गिरवाला या इस तरह का बिचार भंगियों के मन में पैदा हुए तो मन में राधी हो रभमरिया खाई अरजुन के संसे गयो के लाड़ी है भंगिन की जाई देखे सूर चरें गौडे में चकर आगो गिरो तमाडो खैर पचाडो खागो एकदम गिरो धरन के माई वे भंगि करें विचार आए फेटे में गयो जमाई तो स्याने भोपा तरत बलाए वे कर रहे राख भभूत होस नहीं पर दूले कू चूब तो पहल गई दुरगा की और खपर लियों सजाए घेट जब दियद ही मुरगा की उतारो बिन्ने करवायो फेर सब जूटे हो गए होस नहीं दूले कू आयो पंगी करें विचार सुता की किसमत है फोटी सपयाठ जवान देशन नंtw Cleo पंगी करें विचार साल रिए लोटी लेकिन अर्जुन को होस नहीं आया क्योंकि अर्जुन के उपर तो कृष्ण की माया में कर्जा कर लिए और क्रिष्ण की माया के आगे किसी शाना गोपेगी नहीं चल पाती तो भंगी परेसान हैं अर्जुन बेहोसी में पड़े हैं तो भगवान क्रिष्ण ही बिचार बनात सब्सक्राइब क्योंकि हर बहन बेती को पिता का घर चोड़कर पती की घर जाना होता है अर्जुन के वाले गोरे महराज में तो आस्मान को पिटको और दर्थी को जिलम और नाम कोई पतो को और तो गाओं को ना कौसु बता हूँ बोली आची आपज गड़े पड़ी या को छोड़ी कि तो छोड़ी द दर्धार मत को घर जमाई और रही है को पी संग जाने की कोशिश थी लेकिन अर्जुन अपनपर इच नहीं बता पाया क्योंकि भगवान नों उसकी अतास्ति का और न कर लिए कैसे अर्जुन बेठयों ह होस में आयो अब अर्जन बेठो होस में आयो बंसी वाड़े में माया को इस जाल बचायो घर की सद्वुद्भूयो सारी बगनगोरी के संग मौज सूरह वे उतारी बिनकू अलग जौपडी च्छाई और गान गोट हतनाय रहक दियो घर पे देख जमाई अर्जन को घर जावे अर्जन शूर चरावा जावे और भेंगन जावे जैवेर भाई तूक मैं केलावे वासू फंदा फेवो भारो उबना डको ली दियच करे जब अपनो पेट गोजारो खाखा अंडा मास मटा की भेंगन होगी पोरी और छोरा हयो ने एक बाके होगी बारे सोरी कोई परी परी बिल्लावे कोई साज रोटी मांगे कोई मांगे सूता भूता कोई मांगे छाचरा बडी कोई कपडा जूता सूने दो में सोर राय रोजी म्याती आवे वोगा की छोरी भूगी रोय पेचे नहीं आरे जो में च्योपावे परी बार बड़ गया बारे बच्ची पैदा हो गई और घर में गरीवी प्रवेस कर गई इस बात को आप सब जाड़ते हैं परी बार बड़ता है तो गरीवी जड़ा जोग लगा हुए आज का योग में तो एक बेटी बारी पिड़ रही है जै अरजुन के घर में तो बारे बेटी पैदा हुए नसूरों को घेर पा रहा है न बच्चियों को लालन पालन कर पा रहा है अहां रे कोई मांगे चाड़ी कोई कोने कर भैटगा को लापे हेरे दो दो भोवी में दो बैठी रोरई चोला पे कोई मांगे चाड़ी कोने कर भैटगा को लापे दो दो भोदी में दो बैठी रोवें चोला पे यह तो मैंने इसलिए कहा है कि छोटा परीबार सुखी परीबार सरकार भी खूप जो लगा रही है या आपके हम दो पर हमारे दो चोड़ो करा तू मुचो नो चो किशा औरा जान के रहे डोई नहीं के कोई बात कु दो तरी पे बसता है अरव नहीं का बच्चेव को सवाल पारा है को फड़ों commend के देग वह तो भारे या ने तो अल्fyरों के बैलता है यह रोज रोज की और इसे में तंग आ गया आज मैं सूर चलाने के लिए जंगल में जाओंगा बहीं से डपोली बनाने के लिए लकड़ी काट कर लाओंगा तुम एरी रोटी लेकर आजाना ऐसा के कर हात्म लाठी और दराती लिए सूरों को लेकर जंगल में उसी जगे पहुँच गया जहां लकड़ी के गोड़े ने अरजुन को लाकर पटता था सूर चला रहा है लकड़ी काट रहा है माते पसीना तपक रहे हैं ऐसे में भगवान क्रिस्न विचार बनाते हैं अब अरजुन से हद हो गया अब अरजुन को होस में लाना चाहिए सुच्टकी बजाई और बही लकड़ी का गोड़ा अपने तयार हो गया और जैसे ही लकड़ी का गोड़ा टापर बजाते हुए अरजुन के सामने से गुजरता है तो गोड़े को देखते ही अरजुन की यातास्ती बापिस आ जाती ह कि यह तो बही लकड़ी का गोड़ा है अगर यह गोड़ो मारे हाता जाया तो सोपना यह ग्रस्ती में तो इपर बेटर मारा गरकान के चले लाना लाठी को पतक दिया सूरों को छोड़ दिया गोड़े के पीछी पड़ गया इतनी में गरगोणी गंगोरी भुंगने बार बच्चियों सहित अर्जुन की रोटी लेकर पहुंच गई पती का तमासा देखने दगी कैसे देखने मिया एक दन सूर चरावे धायो दिकट बनी के बीच काट को गोड़ा घूमत पायो गोड़ा देख पुराणी याद एक दम आई यह चोरा सी का चकर में में भूब गयो भ में भख कुजाओं के सो बचननार्शे कि यों के तू तो मजा मेरी जो मैडम में जिरकान के जाजू युष्णमाजाऊ मैं जो मैं ज़गाने के जाज़ो तो मजाऊ ज़गाने तो धरराम राव रखा ठाड़ा जए ही जटारी है गंगण ना छोरियों को अचकी हे साह्ट कियर छोरियों याने पुता पानगु छोड़ जाएगा तुम्हारा थरो पेट पॉड़ भर रहे हो तो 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 सिर्की मेरे होती सोगाजन को मैल मना दे जाओ जैसे ही लकडी के गोड़े नवड़ान बरने की कोशिस थी उससे पेले ही गनगोरी में बाग कर अरजुन का पेर पकड़ा और पेर भाई पेर भाई बारे वच्चियों ने गनगोरी का पेर पकड़ा सो बेदाड़ा बंदा हुआ आकास मार्ग से गोड़ा उसी जगे पहुंच रहा है जहां बगवान किसन मदारी बनकर खेल कर रहे थे अभी तो खेल भी बंद नहीं हुआ जब गोड़ा ने भरियो डान भूम तो जावे मखरे मदारी खेल कमाचो देखत दुनिया पावे कर द किस्ति को कहां से ले आया सो अरजुन कुछ नहीं बोला और सिर्जुका के खड़ा रह गया और सोचने लगा कनया यहां तो तेरा खेल भी बंद नहीं हुआ और बहां मेरी ये साधी हो गई बारे बच्ची पेदा हो गई कुछ समझ में नहीं आ रहा इतने में गंगोरी बि करीवर जोरी अब की वे छोड़ वाड वाड ओले किसे करू महाराज आज वोसु महुडासू को दोले मैं तो क्याच दमारो लिती इन बारे छोड़ी संग बता मैं इनको खांकर देदी महाराज में गंगोरी नाम से बंगी की निकलोती कवारी कन जबर्दस्ति मेरे साथ इस के देखर कोई गड़े को लगाया बताओ में का गड़े के से बोल्यो मनमो हनगिरी धारी अरजन तेने करदाई भारी तो पूने सरम को आई पाणी पीबे के ऊपर तेने पंचे ते जड़ाई ओ अजन मैंने एक बंगिन के हाथ को पाड़ी ती लियो जब तेने पंचे तके जड़ा दी और में अम्मे का गरुबदा तो तो बंगिन सु सादी करत फोरी पैदावर कर लाए तू का जाने यार कसर अब में तो सुछोड़ंगो तो केसे अरे जुलु आदं पंचे डंडेतो ओंगो और मोरट्व ता मोड़्ता अम्गो वो तो सुछकी मेरे ओची दोह आतने का मैंने मना देताओ ये देरा दोह उपद में का बैया मोल मरा देतो तो बोदो पिन का आतने का मैंन ळेताओ अरजुन भगवान के चरड़ों में गिर गया फिर पकड़कर गड़गड़ाने लगा का नहीं ऐसा मत करना अगर इस बात को उजागर कर दिया तो मैं आत्म अट्या कर लूँगा मर जाऊँगा इदर भगवान क्रिस्म बार बार पंचैत जोड़ने की कह रहे हैं और अरजुन भगवान के चरड़ों में हाँ जोड़कर गड़गड़ा रहे हैं अब मेरी जिंद्गी तेरे हाथ में है का नहीं है मुझे बचा ले इस बात को उजागर होने से रोग ले अगर उजागर हो गई तो मैं आत्मत्या कर लूँगा किसी को मुझे खाने के लाइक नहीं रहूँगा कैसे अकेली बेंगेड़ा आतो तव कच बात टेब्वे पे आती अत एक लोठी ग्रस्ती लेर चले और मोसु करो या डव लगा मैं तो पंचय जोडर फेचलो करूँगा कैसे मेरी लाज बचा गिरिधारी बेगी आपू दुबायाए तुम तकर खोले ओवारी क्रिशन के चल्ड़ों में बार बार अरजन जिन्दगी की भीक मांग रहा है अब मेरी जिन्दगी तेरी हात में है या तो तु इस बात को औजागर कर दे और या इस बात को छेपा दे तो बगवाँ ने क्रिशन को एक दम अरजन के उपर हंसी आई और किसमी की हसी में आर्जन को खिसनी की माया नजर पड़ गई सो हाथ जड़कर खड़ा हो गया कैसे के तेरी लीला को ओ तेरी माया को ने बायो कोई पार के लीला तेरी तुई जाने तेरी भाया को ने भाया कोई पार के लिला तेरी सुई जाने उच नीच को भेद कताई को राखू गरी धारी केथे वो ठाकी सबन दिये खे अरे मन मोहन बनवाजे तेरी वो तो तेकी मेरे उची को गातन को मैं बना दे जो क्रिशन की हसी मेरे अरजन को जबाया नजर बढ़ी तो जान गया ये तो भगवान क्रिशन की माया है और क्रिशन की माया के आगे संसार में ना कोई हूचा है और ना कोई नीचा है मुझे माप करना कनिया मैं भी इस दुनिया में आकर की ब्रमित हो गया मैं जान गया संसार में कोई हूचा नीचा नहीं है लेकिन अब तेरी माया में तो मेरा जी घुट रहा है अब मुझे तेरी माया से मुख्त कर दे कनिया मैं कसम खा कर कहता हूँ मुच नीच और जातपात का भेदवाब बलकुल नहीं रखोंगा कसम खाई तो बगवान करिशन को दया आई ओ अरजुन जातपात जाने सब कोई और हरी सुम्रेज़े हर को होई कसम खाई तो बगवान करिशन को दया आई अरजुन को माप किया और बारे बच्चियों सहित बंगन को बुला करके क्या रास्ता दिया क्या हुआ हुआ है। सोमगती के दिनगंगा में आउतन का उद्धार गंग में सब की होएगी गती उच नीच देख छोड़ करो सब यही स्वारे की और भगती कि ईय वो तो सेहगी पहले की देखाँ हिपी अवे महती दोगान सब कजय दो मनादेखाँ विल्कनयाव लारेके झै.. झाल झाल